कॅन्सर एक ऐसी बीमारी है जो बहुत ही खतरनाक है और डॉक्टर्स जो इसका ट्रीटमेंट करते हैं वो ये बात खुद कहते हैं कि ये बीमारी किसी को भी नहीं होनी चाहिए। कुछ चीज़ें ऐसी होती है जिन्हें हमें अवॉइड करना चाहिए क्योंकि उनसे कॅन्सर होता है, जैसे कि सिगरेट्स नहीं पीनी चाहिए, टबैको नहीं खाना चाहिए। पर कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो इन सब चीज़ों से बहुत दूर रहते हैं, फिर भी कॅन्सर जैसी खतरनाक बीमारी अपने चुंगल में इनको फंसा लेती है। भले ऐसे लोगों की मात्रा कम है, पर ऐसा क्यों होता है इसका रीज़न जानना बहुत ही ज़रूरी है। कॅन्सर ये बीमारी का रिश्ता हमारे रोज़ के खाने से भी है जिसे हम अनजान हैं। हम क्या खा रहे हैं, कितना खा रहे हैं और कैसे खा रहे हैं, ये सब बातें कॅन्सर से जुड़ी होती है। डॉक्टर्स का कहना है कि हमें हमेशा उतना खाना खाना चाहिए कि खाना खाने के बाद भी हमें भूख लगे। कभी भी पेट भरकर खाना नहीं खाना चाहिए क्योंकि जब आप ज़्यादा खाते हो तो खाना पचाने के लिए सेल्स का मल्टीप्लिकेशन ज़्यादा होता है और जब इस सेल्स का मल्टीप्लिकेशन ज़्यादा होता है तो खराब सेल्स का मल्टीप्लिकेशन भी बढ़ जाता है। उसी तरह कुछ फूड्स ऐसे होते हैं जिन्हें डाइजेस्ट करना बहुत ही मुश्किल होता है, जिन्हें इंग्लिश में इन्फ्लेमेटरी फूड्स कहते हैं, जैसे कि पल्सेस। पल्सेस को हिंदी में दाल भी कहा जाता है। जब हम दाल का सेवन करते हैं तो हमारी पाचन शक्ति को बहुत कार्य करना पड़ता है उसे पचाने में। दाल की जगह हम स्प्राउट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। दाल के अलावा बेसन बाजरा पचाने में भी बहुत मुश्किल होता है। ये सब ऐसे खाने के आइटम्स हैं जो काफ़ी टाइम तक पेट में रहते हैं और पचाने में बहुत ही मुश्किल होती है। दूध में भी हमें टोन और डबल टोन दूध नहीं पीना चाहिए। दूध ऐसा लीजिए जिसमें मलाई निकले और उस मलाई से आप घर पर ही घी बनाइए और उसी घी का हर रोज़ इस्तेमाल कीजिए। बाहर से लाया हुआ घी भी हमारे सेहत के लिए बहुत हानिकारक हो सकता है। घर का देसी घी खाने से हमारे शरीर में गुड कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा मात्रा में बढ़ेगा बैड कोलेस्ट्रॉल के बजाय। दूध के अलावा बाहर का दही भी हमें नहीं खाना चाहिए क्योंकि वो भी हमारे सेहत के लिए अच्छा नहीं होता है। डॉक्टर कहते हैं कि दही वही अच्छा होता है जो थोड़ा सा खट्टा हो टेस्ट में। बाहर के दही प्रोसेस दही होते हैं। डॉक्टर जमाल ए खान कहते हैं कि दही सेहत के लिए इतना अच्छा होता है कि उससे हमें सारे पोषण मिल जाते हैं, पर अगर आप बाहर का दही सेवन करेंगे तो उसमें आपको सारे पोषण नहीं मिलेंगे। ये चीज़ें सिर्फ आपको घर के दही से मिलेगी। डॉक्टर जमाल ये भी कहते हैं कि हमें प्रोसेस फूड बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए क्योंकि वो हमारे शरीर के लिए बहुत ही खतरनाक होता है। सबसे ज़्यादा प्रोसेस फूड हम नए बच्चों को खिलाते हैं। उसके अलावा बच्चे को डब्बे के दूध भी नहीं पिलाने चाहिए क्योंकि वो भी उनकी सेहत के लिए बहुत हानिकारक हो सकता है। जो खाना डब्बे में मिलता है उसे ही प्रोसेस फूड कहते हैं। डॉक्टर कहते हैं कि बच्चों को खाली घर का खाना खिलाना चाहिए क्योंकि उससे उनकी सेहत बहुत अच्छी रहती है। घर का खाना जैसे कि खिचड़ी, खीर या फिर चावल। बाहर के डब्बे वाले खाने से बच्चों के इम्यून सिस्टम पे फर्क पड़ता है। डॉक्टर जमाल ए खान का कहना है कि शक्कर सबसे खतरनाक खाना होता है। रिफाइंड शुगर सबसे खराब है क्योंकि रिफाइंड शुगर बनाने में केमिकल्स का यूज़ होता है। उसके बदले गुड़ का सेवन फिर भी बेटर है। शक्कर खाना मना नहीं है, पर ज़्यादा शक्कर का सेवन हानिकारक हो सकता है।
डॉक्टर का ये भी कहना है कि सब्जियों को ज़्यादा पकाकर नहीं खाना चाहिए क्योंकि ऐसा करने से सब्जियों का पोषण चले जाता है। फिश खाने के लिए बहुत अच्छी होती है, वो बहुत लाइट होती है और वो आसानी से पच जाती है, जिससे हमारे शरीर को ज़्यादा एनर्जी नहीं चाहिए होती है उसे पचाने में, और उसके अलावा उसमें बहुत सारा पोषण भी होता है। रेड मीट वाइट मीट के कंपैरिजन में अच्छा होता है। डॉक्टर जमाल ए खान का यह कहना है कि पचास परसेंट कैंसर की बीमारी हमारे लाइफस्टाइल की वजह से होती है। डाइट का उसमें बहुत बड़ा हाथ होता है और फिजिकल एक्टिविटी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। डॉक्टर ये कहते हैं कि अगर आप हफ्ते में चार घंटे भी एक्सरसाइज करेंगे तो आपके एक्सरसाइज का कोटा पूरा हो जाता है। एक्सरसाइज का मतलब ये नहीं कि आप जिम में जाके एक्सरसाइज करें, आपको नेचुरली एक्सरसाइज करनी चाहिए, जैसे कि वॉक कर लिया, स्टेयर्स चढ़ना उतरना, ऑफिस में काम करते हुए थोड़ा सा ब्रेक लेके चल फिर लिए, ऐसी कुछ एक्सरसाइज करनी चाहिए। कैंसर पानी से भी हो सकता है, खराब पानी पीने से। अगर पानी से हमारे शरीर में थोड़ा सा भी आर्सेनिक जा रहा है तो वो कैंसर कॉजिंग हो सकता है। सुबह में दस बजे से दोपहर के चार बजे तक का सूरज बहुत ही हानिकारक हो सकता है, उससे हमें दूर रहना चाहिए। और जिन लोगों को स्किन में पिगमेंटेशन होते हैं उन्हें तो धूप में बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए, उनके लिए डायरेक्ट सनलाइट बहुत ही खतरनाक हो सकता है। उसके अलावा बंद कमरे में ए सी चालू रख के ज़्यादा देर तक नहीं रहना चाहिए क्योंकि ऐसे बंद कमरे में एक गैस रिलीज होता है जिसे रेडन गैस कहते हैं, उससे भी कैंसर हो सकता है। माइक्रोवेव में खाना गर्म करके खाने से भी कैंसर हो सकता है क्योंकि जब हम फ्रिज से खाना निकाल के गर्म करते हैं तो खाने के अंदर के इम्पोर्टेंट न्यूट्रिएंट्स डिग्रेड हो जाते हैं। डॉक्टर का ये कहना है जो पुरुष पचास के ऊपर का है उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा टमाटर का सेवन करना चाहिए। टमाटर को पका के या फिर बॉईल करके नहीं खाना चाहिए, उनको उन्हें कच्चा ही खाना चाहिए एज अ सैलेड। ये प्रोस्टेट कैंसर से आपको बचाता है। ऊपर दिए गए टिप्स के अलावा हमें अच्छा खाना चाहिए, एक हेल्दी लाइफ जीनी चाहिए और हमें हमेशा खुश रहना चाहिए। इससे भी कैंसर होने के चांसेस कम हो जाते हैं। तो चलिए गाइज, आज के लिए बस इतना ही। I hope आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.